नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। आइए आज बिहार के 15 बड़ी खबरों को जानते हैं। तो फटाफट से सभी कमेंट बॉक्स में ये जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं और साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछें और अपने तरफ से एक प्यारा लाइक इस वीडियो को ज़रूर कर दें। आज की सबसे पहली खबर, राजद ने हार नहीं मानी, तेजस्वी बोले जनादेश महागठबंधन के साथ, लेकिन इसी यानी इलेक्शन कमीशन का नतीजा एनडीए के पक्ष में। जी हां, बिहार चुनाव के नतीजे एनडीए के पक्ष में भले ही हो, लेकिन राजद इसे हार मानने को तैयार नहीं है। नतीजा आने के 2 दिन बाद राजद नेता तेजस्वी यादव ने कहा कि जनता का जनादेश महागठबंधन को ही मिला है, पर चुनाव आयोग का नतीजा एनडीए के पक्ष में आया है। तेजस्वी ने नीतीश पर भी तंज कसा, हम लोग रोने वाले नहीं, संघर्ष करने वाले हैं। जो पार्टी चेहरा बदलने की बात करती थी वह खुद तीसरे नंबर पर आ गई है। नीतीश कुमार में नैतिकता नहीं बची है, अगर थोड़ी भी बची हो तो उन्हें कुर्सी छोड़ देनी चाहिए। वे जोड़ तोड़ गुना भाग करके कुर्सी पाने की जुगत में लगे हैं। इसके बाद तेजस्वी ने कहा, एनडीए चोर दरवाजे से सरकार बना रही है। भाजपा साफ तौर पर समझ ले कि यह जनादेश बदलाव का जनादेश है। एनडीए का वोट शेयर 37.3% है और महागठबंधन का वोट शेयर 37.2% यानी 0.1 का अंतर है। इस अंतर को अगर वोटों में कन्वर्ट करें तो 12,270 वोट होंगे। अगली बड़ी खबर, एनडीए की औपचारिक बैठक के बाद तय होगा नेता का नाम, नीतीश बोले फिलहाल शपथ ग्रहण का वक्त तय नहीं। बिहार में एनडीए को बहुमत मिलने के बाद पहली बार मीडिया के जरिए प्रदेशवासियों को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने स्पष्ट तौर पर कहा है कि एनडीए को औपचारिक बैठक के बाद ही नेता के नाम पर मुहर लगेगी। नीतीश कुमार ने कहा कि बिहार में एनडीए को बहुमत मिला है, लेकिन हमारे गठबंधन में शामिल सभी 4 घटक के नेता मिल बैठकर आपसी सहमति से ही कोई फैसला करेंगे। साथ ही नीतीश कुमार ने यह भी कहा कि उनका शपथ ग्रहण कार्यक्रम कब होगा यह तय नहीं है। शपथ ग्रहण दीपावली के बाद होगा या छठ के बाद, यह फिलहाल नहीं कहा जा सकता है। 109 विधायकों ने तेजस्वी के नाम पर लगाई मुहर, महागठबंधन छोड़कर नेताओं से वापसी की अपील। जी हां, राबड़ी देवी आवास पर राजद विधायक दल की महत्वपूर्ण बैठक हुई, जिसमें तेजस्वी यादव को विधायक दल का नेता चुन लिया गया। इसके बाद वहीं पर महागठबंधन के नेताओं की भी बैठक हुई। इसमें 109 विधायकों ने तेजस्वी के नाम पर मुहर लगाई। विधायक दल की बैठक में आगे की रणनीति पर चर्चा हुई। राजद विधायक दल की बैठक में राजद के जीते हुए सभी विधायक पहुंचे। इसी बीच राजद विधायक ललित यादव ने बड़ा बयान दिया है कि चुनाव से पूर्व हमारे सहयोगी दल के नेता हमसे अलग होकर चले गए थे, अगर वो वापस हम लोगों के साथ आते हैं तो हम उनका स्वागत करेंगे। ललित यादव का इशारा ओवैसी की पार्टी AIMIM, Jitan Ram Manjhi की पार्टी हम और मुकेश सहनी की पार्टी VIP के जीते हुए विधायकों की ओर था।
जेडीयू सांसद पर गंभीर आरोप, आयोग ने लिया संज्ञान, डीएम को लेटर लिख मतगणना सेंटर का मंगाया सीसीटीवी फुटेज। बिहार के अपर मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी ने गोपालगंज के जिला निर्वाचन पदाधिकारी सह डीएम से मतगणना हॉल में जदयू सांसद के उपस्थित रहने के मामले में डीएम से सीसीटीवी फुटेज व वीडियो कैमरे की रिकॉर्डिंग तलब की है। यह साक्ष्य 12 नवंबर तक मांगे गए हैं। भाकपा माले ने विगत 10 नवंबर को राज्य के अपर मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी को एक शिकायत आवेदन देकर भोरे विधानसभा क्षेत्र की मतगणना के दौरान स्थानीय जदयू डॉक्टर आलोक कुमार सुमन को काउंटिंग हॉल में उपस्थित होने का आरोप लगाया था। आवेदन के मुताबिक सांसद काउंटिंग हॉल में घुसे थे। यह कैंडिडेट हैंडबुक के क्लाउज नंबर 16.9 का उल्लंघन है। यह सीट पर रिकाउंटिंग के लिए एक पुख्ता आधार भी है। मामले में जांच कर कार्रवाई करने की मांग की गई है। फिर पलट गए नीतीश, आखिरी नहीं था 2020 का चुनाव, बोले मेरी बात को ठीक से सुनिएगा, ऐसा मैं हर चुनाव में बोलता हूं। जी हां, 2020 को अपना आखिरी चुनाव बताने वाले नीतीश कुमार फिर पलट गए हैं। नीतीश ने कल मीडिया से बात करते हुए कहा कि मेरी बात को ठीक से सुनिएगा, ऐसा मैं हर चुनाव में बोलता रहा हूं, अंत भला तो सब भला। जाहिर है कि नीतीश कुमार ने साफ कर दिया है कि ये चुनाव उनका आखिरी चुनाव नहीं था। प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान उन्होंने पत्रकारों को वह भाषण सही से सुनने को नसीहत दे दी जिसमें उन्होंने आखिरी चुनाव होने की बात कही थी। तेजस्वी यादव ने रिकाउंटिंग की मांग की, बोले 20 सीट पर जानबूझकर हरवाया गया। जी हां, इस वक्त की बड़ी खबर पटना से सामने आ रही है। नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने बिहार चुनाव में विश्वसनीयता को लेकर बड़ा सवाल किया है। तेजस्वी यादव ने रिकाउंटिंग की मांग की है। तेजस्वी ने बड़ा आरोप लगाते हुए कहा कि उन्हें कम से कम 20 सीटों पर जानबूझकर हरवाया गया है। पटना में महागठबंधन की प्रेस कॉन्फ्रेंस में तेजस्वी यादव काफी आक्रोश दिखे। उन्होंने पोस्टल बैलेट रद्द किए जाने को लेकर बड़ा सवाल खड़ा किया है। उन्होंने कहा कि जो लोग शिक्षित है, जागरूक है, उनके वोट को रद्द किया जा रहा है। ऐसा क्यों किया जा रहा है? सब वोट कैंसिल ही करना था तो पोस्टल बैलेट के माध्यम से मतदान क्यों कराया जाता है? फिर तेजस्वी यादव ने कहा कि चुनाव आयोग के मुताबिक पोस्टल बैलेट की गिनती की प्रक्रिया पहले होनी चाहिए। नियमों के मुताबिक वैलिड और इनवैलिड पोस्टल बैलेटों को वीडियोग्राफी कर सील करना होता है। मतगणना के 40 दिनों तक इसे सील रखा जाता है। मतगणना के 40 दिनों तक इसे सील रखा जा सकता है। एक सीट पर 150 नहीं बल्कि 900-900 पोस्टल बैलेट रद्द किए गए हैं। जब महागठबंधन के उम्मीदवारों ने आरओ से लिखित में मांगा तो उन्होंने देने से इनकार कर दिया। इसीलिए महागठबंधन की मांग है कि रिकाउंटिंग कराया जाए। महागठबंधन के लगभग 20 उम्मीदवारों को जानबूझकर हराया गया है।
बात करते हैं विधान परिषद चुनाव की, तो दरभंगा शिक्षक निर्वाचन क्षेत्र से मदन मोहन झा ने भाजपा के सुरेश राय को 956 वोटों से हराया है। जी हां, उन्होंने अपने निकटतम प्रतिद्वंदी को 1263 वोटों से हराया है। पटना स्नातक एवं शिक्षक निर्वाचन क्षेत्र की मतगणना सुबह 8 बजे से आर्यभट्ट ज्ञान विश्वविद्यालय में चल रही थी। इसके अलावा अगर हम बात करें पटना शिक्षक निर्वाचन क्षेत्र से, तो यहाँ पर भाजपा नेता नवल किशोर यादव को जीत मिली है। उन्होंने अपने निकटतम प्रतिद्वंदी को 1263 वोटों से हराया है। अगली बड़ी खबर, बिहार पुलिस में 8,415 पदों पर होगी बहाली। csbc.bihar.nic.in पर आज से कर सकते हैं आवेदन। बिहार पुलिस में बम्पर बहाली होने जा रही है। सिपाही के 8,415 पदों के लिए आवेदन आमंत्रित किए हैं। परिषद द्वारा जारी विज्ञापन के अनुसार बिहार पुलिस, बिहार सैन्य पुलिस, विशेषीकृत इंडिया रिजर्व वाहिनी, बिहार राज्य औद्योगिक सुरक्षा वाहिनी के लिए भर्ती की जाएगी। केंद्रीय चयन परिषद की आधिकारिक वेबसाइट csbc.bihar.nic.in पर इच्छुक अभ्यर्थी अपना फॉर्म आज से भर सकते हैं। बकायेदार उपभोक्ता जल्द जमा करा दे बिजली बिल, नहीं तो काट दिया जाएगा कनेक्शन। पटना शहरी इलाकों में बिजली बिल बकाया रखने वाले एनडीएस उपभोक्ताओं को 15 दिनों का नोटिस मिलेगा। अगर विभाग के द्वारा तय किए गए समय तक बिजली का बिल जमा नहीं करेंगे तो उनकी बिजली कनेक्शन काट दी जाएगी। आपको बता दें कि पेसो ने बकायेदार उपभोक्ता से बिजली बिल वसूलने का निर्णय ले लिया है। इसके लिए 13 डिवीजन के विद्युत कार्यपालक अभियंताओं को अभियान चलाकर कार्रवाई करने का निर्देश दिया है। बिहार वासियों के लिए एक अच्छी खबर है, 2 माह बाद आ सकता है कोरोना वैक्सीन। 16 November से पटना एम्स में होगा वैक्सीन के तीसरे चरण का ट्रायल। जी हां, कोरोना वायरस का वैक्सीन जल्द ही आने की उम्मीद है। पटना एम्स में 2 चरणों के सफल ट्रायल के बाद अब तीसरे चरण की तैयारी है। ICMR के निर्देश के बाद पटना एम्स 16 November से ट्रायल करने जा रही है। 2 माह में सरकार विश्लेषण करेगी, जिसके बाद वैक्सीन आम लोगों तक पहुंच जाएगी। पटना एम्स में पहले चरण में 46 लोगों पर वैक्सीन का ट्रायल किया गया था। यह परीक्षण पूरी तरह से सफल रहा। दूसरे चरण में 48 लोगों पर वैक्सीन का ट्रायल किया गया। दोनों परीक्षण पूरी तरह से सफल रहे। अब तीसरे चरण के लिए ICMR की गाइडलाइन का इंतजार किया जा रहा था। ICMR से हरी झंडी मिलने के बाद एम्स तैयारी में जुट गया है। एम्स के डॉक्टरों का कहना है कि दोनों चरणों के सफल ट्रायल के बाद अब तीसरे चरण की सफलता को लेकर काम किया जा रहा है। पटना में अब डेंगू का डंक, अब तक सामने आ चुके हैं 141 मामले। जी हाँ, डंक एक बार फिर से बढ़ता हुआ दिख रहा है। पिछले कुछ दिनों से लगातार रोजाना नए केस सामने आ रहे हैं। सिविल सर्जन कार्यालय के मुताबिक इस सीजन में जिले में अब तक कुल 141 डेंगू केस मिल चुके हैं। इनमें सबसे अधिक PMCH में मिले हैं। यहाँ अब तक 73 मरीज डेंगू पॉजिटिव मिल चुके हैं। इसके माइक्रोबायोलॉजी विभाग की लैब में पहले एक दिन गैप कर सैंपलों की डेंगू जांच की जाती थी, लेकिन सैंपलों की संख्या बढ़ने पर अब रोजाना जांच की जा रही है।
अगली बड़ी खबर बीएड करने वाले छात्रों को लेकर है। जी हां, 24 November तक होगा के छात्रों का रजिस्ट्रेशन। जी हां, पाटलिपुत्र विश्वविद्यालय ने बीएड व एमएड सत्र 2019-21 के लिए रजिस्ट्रेशन और ऑनलाइन परीक्षा फॉर्म भरने की तिथि जारी कर दी है। छात्र 11 November से लेकर 24 November तक रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। परीक्षा प्रपत्र 1 दिसंबर से 5 दिसंबर के बीच भरे जाएंगे। आपको बता दें कि रजिस्ट्रेशन के लिए विलंब शुल्क के साथ 25 से 28 November तिथि निर्धारित की गई है, जबकि परीक्षा प्रपत्र भरने के लिए विलंब शुल्क के साथ 6 से 9 दिसंबर की अवधि निर्धारित है। 15 से 30 November तक सप्ताह में 6 दिन चलेगी रांची सासाराम स्पेशल ट्रेन। छठ पूजा में यात्रियों को भीड़ को ध्यान में रखते हुए दक्षिण पूर्व रेलवे ने गुरुवार को रांची से सासाराम तक एक स्पेशल ट्रेन चलाने की घोषणा की है। रांची सासाराम ट्रेन को पूजा स्पेशल ट्रेन बनाकर चलाया जाएगा। इसका परिचालन 15 November से शुरू होगा और यह 30 November तक चलेगी। इधर रांची रेल मंडल इसकी तैयारी में जुट गया है। आपको बता दें, ये ट्रेन रांची से खुलकर train Piska, Lohardaga, Dori, Barwadih, Daltonganj, Garhwa road, Japla, Dehri on Sone होते हुए सासाराम पहुंचेगी। पटना के बाद इस्लामपुर और भागलपुर से शुरू होगी पूजा स्पेशल ट्रेन। बिहार यूपी के लोगों को मिलेगा लाभ। जी हां, रेलवे अब कुछ और नई स्पेशल ट्रेन चलाने जा रही है। ये ट्रेन पूजा स्पेशल है। इन्हें दीपावली और छठ पूजा को ध्यान में रखकर रेलवे ने चलाने का फैसला लिया है। पहले से कई स्पेशल ट्रेन चल रही है, उनमें पैसेंजर की काफी भीड़ है। इसी वजह से अब पटना, इस्लामपुर और भागलपुर से रेलवे ने पूजा स्पेशल ट्रेनें चलाने का फैसला लिया है। इन ट्रेनों का फायदा बिहार और उत्तर प्रदेश के लोगों को मिलेगा। आपको बता दें कि गुवाहाटी मंडुवाडीह पूजा स्पेशल 14 November को सुबह 6 बजे से गुवाहाटी से मंडुवाडीह के लिए खुलेगी। इस ट्रेन का परिचालन via New Jalpaiguri Hasanpur road Chhapra के रास्ते किया जाएगा। वहीं दूसरी ओर Silchar Kanpur central Puja special train 14 November को रात 10 बजे से सिलचर से कानपुर सेंट्रल के लिए खुलेगी। इसके बाद Dibrugarh Prayagraj Puja special train 14 November को दिन में 12 बजे डिब्रूगढ़ से प्रयागराज के लिए खुलेगी और गुवाहाटी न्यू जलपाईगुड़ी बरौनी पंडित दीनदयाल उपाध्याय के रास्ते चलेगी। वहीं दूसरी ओर new Tinsukia Nagpur Puja special 14 November को सुबह 6 बजे न्यू तिनसुकिया से नागपुर के लिए खुलेगी और गुवाहाटी न्यू जलपाईगुड़ी हसन रोड मुजफ्फरपुर दानापुर के रास्ते चलेगी। और अंत की बड़ी खबर, मां काली पूजन और विसर्जन में नहीं बजेगा लाउड स्पीकर, मेला तोरण द्वार भी नहीं बनेगा। बिहार विधानसभा चुनाव संपन्न होने के बाद भागलपुर में समाहरणालय स्थित समीक्षा भवन में काली पूजा और छठ पर्व पर विचार विमर्श करने के लिए जिलाधिकारी प्रणव कुमार की अध्यक्षता में जिला स्तरीय शांति समिति की बैठक का आयोजन किया गया। इस बैठक में एसएसपी आशीष भारती भी उपस्थित थे। बैठक में किन बड़ी चीजों पर फैसला लिया गया उसे हम आपको विस्तार से बताते। तो सबसे पहला, मेला का आयोजन नहीं किया जाएगा, ध्वनि विस्तारक यंत्र का प्रयोग नहीं किया जाएगा, यानी कि लाउड स्पीकर का प्रयोग नहीं किया जाएगा, तोरण द्वार नहीं बनाया जाएगा, सार्वजनिक स्थल पर मास्क धारण करना जरूरी है, पूजा समिति द्वारा पर्याप्त मात्रा में सैनिटाइजर की व्यवस्था करना जरूरी है। तो इसी के साथ ही आज के समाचार में इतना ही। डेली बिहार की बड़ी खबरों को जानने के लिए आप Bihari Media को जरूर सब्सक्राइब।